इंडिया में एक लोयर Communist less you whetherdockely標 h Corona चाहता है तो ऐख है मिली कार जोकि एक between जोकि9 कंडिनम्स कॉस्ट उसके लिए बेटेगा तो वही सारे गाडियो के बारे में यह वीडियो में बात करेंगे ऐसे आट गार्यों की Literally में आपको देने वाला हो जो कि सबसे लोव मेंटनांस आपको लगेगा नंबर आट में आ जाती है टाटा की टिया को जिसकी प्राइस रंस 5.60 लाक से सुरू होता है टॉपेंड मॉडल में 8.15 लाक सक पहुंजाती है यह हैस्वेक गाड़ी है गाड़ी में 1.2 लीटर पेट्रोल का माइलेज आपको CNG में भी देखने को मिल जाएगा जी हां गाड़ी में CNG भी अवलेबल है और गाड़ी के मेंटनांस कोस्ट काफी लो है उसके बार नंबर साथ आ जाती है युनडाई की ग्रांड आइटें नियोस जिसकी प्राइस रंस 5.73 लाक से सुरू होता है गाड़ी में CNG ऑफ्सन भी आवलेबल है जिसमें 26 किलोमेटर पर केजी का माइलेज भी क्लेम किया जाता है और ये गाड़ी में काफी ज्यादा लो कस्ट मेंटनांस गाड़ी में देखने को मिल जाता है उसके बार नंबर 6 में मारति सुजुकी की डिजार हाला कि ये गाड गाड़ी में 1.2 लीटर पेट्रोल इंजिन जो कि प्रडूस कता है 88 बेच्पी का पावर पेट्रोल में 22.41 कम पेल का माइलेज भी क्लेम किया जाता है गाड़ी में CNG का ओफ्सन भी आवलेबल है जिसमें 31 किलोमेटर पर केजी का माइलेज क्लेम किया जाता है जो कि काफी बढ़िया है और जिर्फ इतना ही नहीं गाड़ी का मेंडिनांस को सबसे ज़्यादा लोग है नमबर पांच पे मारत सुजुकी की स्विफ्ट जो कि 5.99 लाक्स की प्राइस सुरू होता है टॉपन मोडल में 9.03 लाक्स की प्राइस पहुंच जाती है एक सुन के प्राइस के जाता है जो कि काफी बढ़िया है और सी एंजी का ओफसन भी आविलेबल है जिसमें अल्मोर्स 31 किलोमेटर पर केजी का मैलेज भी क्लेम किया जाता है गाड़ी के मेंडिनांस कॉस्ट काफी लोग है ये गाड़ी को भी आप ज़रूर कंसीडर के जिएगा नमबर चार पे रेनौल्ड की क्वीड जिसकी प्राइसरंस 4.70 लाक से सुरू होता है टॉपेंड मॉडल में 6.33 लाक से इसकी प्राइसरंस एक्सरों के हिसाब से पहुंच जाती है काड़ी में वान लीटर वाली पेट्रोल इंजिन आवे लेवल है जो की प्रडूस करता है 67 dhp का पावर 21 21.46 किलो मिलोमेटरقدर का मैलेज तंब से इतना ही ना इससकी आपकी आपके अप्रोमेटिक ट्रांस्मिटिसन बे और ज्यादा माइलेज नंके 22.3 किलोमेटर लेज तका मैलेज धर जाता हिसा जनका काथ कश्च कर सकता है यह गाड़ी को भी आप श्रक्र offen- Pablo लाग तक इसकी प्राइस पहुंच जाती है यह गाड़ी इंडिया के मार्केट में हाजबेक सेगमेंट में सबसे ज्यादा सेल लेती है और यह गाड़ी में आपको वान लीटर वाली पिट्रोल इंजिन मिल जाती है जो की प्रोडूस कता है 65BHP का पावर और यहां पे आपको 25.24 km पर लीटर का माइलेस क्लेम किया जाता है गाड़ी में सबसे बढ़िया माइलेस यानकी AMT जो ट्रांसमिशन यहां पे दिया गया है इसमें आपको 26.68 km पर लीटर का माइलेस क्लेम किया जाता है गाड़ी में CNG का ओफ्सन भी आवलेवल है जिसमें आपको 35.6 km पर केजी का माइलेस क्लेम किया जाता है नमबर दो पे मारुतिय सुजुकी की और गाड़ी जीहां मारुतिय सुजुकी की अल्टो केटिन जिसकी प्राइस रंग 3.99 लाग से सुरू होता है टॉपेंड मोडल में 5.96 लाइस तक इसकी प्राइस पहुंच जाय थी गाड़ी में भी वान लीटर वाली पेट्रोल इंजीन आवलेवल है जो कि 65 HP का पावार प्रडूस करता है और यह आपको 24.39 km पर लीटर का माइलेस निकाल के दे दे थी गाड़ी में CNG का ओफ्सन भी आवलेवल है जिसमें आपको 33.85 किलोमेटर पर केचिक का माइलेस भी क्लेम किया जाता है यह गाड़ी की मेंटरनांस कॉस्ट भी काफी लो है बात करेंज सेलेडियो और अल्टो केटिन यह दोनों ही गाड़ी की मेंटरनांस कॉस्ट सबसे ज्यादा लो है तो आप यह आपको 796 देजी का पेट्रोल इंजिन जिसमें आपको 47 बेच्प का पावर और यह गाड़ी में 22.05 किलोमेटर पर लीटर का माइलेस क्लेम किया जाता है गाड़ी में सी एंजी का ओफसन भी आवलेवल है जहां पे 31.59 किलोमेटर पर केचिक का माइलेस क्लेम किया जाता है और यह गाड़ी की मेंटेनांस कॉस्ट अभी तेक की लेस्ट में सबसे ज़्यादा लो है एक बाइक में जितना खर्चा आता है यहां पे आपको उतना ही खर्चे में कार मिल जा रहा है तो कैसा लगा यह इनफॉर्मेसन अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और ऐस हमारी चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए मिलते हैं इसे किसे नए वीडियो के साथ तब तक लिए विजाए दीजिए बब बाई